अब देखो ये जो ज़्यादा किल करने की भूख होती है ना, ये जो लालच होती है ज़्यादा किल करने की, ये कभी भी खत्म नहीं होती, कभी भी खत्म नहीं होती।
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े बहुत ही ज्यादा intense PUBG the mobile game play video में। और यार इस गेम प्ले के लिए मैं कितना नहीं तड़पा, आखिरकार जाके 35 से ज्यादा किल, हर बार 30 किल 30 किल बोलता हूं, इस बार 35 से ज्यादा हो जाते हैं। और यार बहुत ही दबा के एक्शन होने वाला है। और फिलहाल पोचंकी उतरा हूं और आगे जाके बंदे लड़ाई करना चालू कर चुके हैं, तो मैं भी पहुंचता हूं भगते भगते। और गेम शुरू होते ही दो किल चोरी कर चुका हूं, तो यार गेम प्ले कैसे नहीं बनेगा बढ़िया। और हमारे इस भाई का तो शायद नेट ही नहीं चल रहा था। मैं तो ये सोच के आया कि यार ये तो बॉट है, बॉट को पेलता हूँ। बाद में यार देखा तो रिवाइव दे रहे थे भाई। और इस वाले बंदे के सामने मुझे छुपन छुपान खेलना पड़ता है। वो लेफ्ट जा रहा है, मैं राइट आता हूँ, मैं राइट आता हूँ, वो लेफ्ट जाता है। और अगर वो धप्पा कर देता ना, पेटी ही बनती फिर। और जहां तक मेरे को याद आ रहा है यार, मैं दीवार से कूद चुका था, खिड़की से बाहर कूद चुका था, लेकिन गोली चलाई जब मैंने वापस घर के अंदर। वैसे एक टाइप से यार बढ़िया ही हो गया, क्योंकि एक बंदे के पीछे एक और बंदा आ रहा था, वो पकड़ सकता था मेरे को। अब उसे पकड़ेंगे हम। अब देखो ये जो ज्यादा किल करने की भूख होती है ना, ये जो लालच होती है ज्यादा किल करने की, ये कभी भी खत्म नहीं होती, कभी भी खत्म नहीं होती। चाहे आपकी निन्यानवे किल ना हो, आप सौ के लिए भगते हो। खैर निन्यानवे तो यार कद्दू भी नहीं होने वाले। यहाँ पे जो भी नौ दस किल हुए हैं उन्हें पकड़ के मैं आगे बढ़ता हूँ, क्योंकि आगे और बंदे लड़ रहे हैं। और एक बंदा मुझे अंदर की तरफ भगते हुए दिखाई देता है। और यार हम यहाँ पे पोचंकी उतरे हैं, यहाँ पे कैंपिंग और बंदे फैल के बैठना बहुत ज्यादा होता है।
चलना है?
और इस मैच में बंदों से ज्यादा डैमेज मैंने दीवारों को दिया होगा। और अच्छा हुआ मेरे पे एकेएम पड़ी थी यार, अगर कोई सस्ती गन होती ना वो उजी से लेटा देता, मेरे को पेटी बना देता वहीं रास्ते पे। लेकिन यार एकेएम थी और पहले भी मैंने उसे गोली मारी, इसलिए बच गया मैं यहाँ पे। सही बता रहा हूँ यार, उजी से बहुत डर लगता है, बहुत खतरनाक गन है उजी। खैर इसी के साथ पोचंकी खाली हो चुका है मेरे हिसाब से। जितने भी बंदे थे सारे ढिल गए, अब आगे जा रहे हैं और आगे यार दबा दबा के स्क्वाड पे स्क्वाड मिलेंगी, बहुत ही एक्शन होने वाला है। लेकिन उससे पहले हम धड़ पैड बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball, e sports और स्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट पे सात हजार रुपये तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में होगा। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
फिनिश मत देना। कि बंदे का यार मैंने भी दिया उसे।
और यहाँ पे पता नहीं क्यों लेकिन यार सकारल प्लस चार एक्स बढ़िया तरीके से चल रहा है। अब यार सकारल और चार एक्स मैं दोनों ही बहुत कम इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन यार मजबूरी में गधे को भी सांप बनाना पड़ता है, तो यही चलाएंगे और बढ़िया चलती है।
ये
और हमारे ये भाई पूरी तैयारी में थे वो पेड़ के पीछे छुपने की। खैर उसको पकड़ लिया, लेकिन स्मोक के अंदर दो बंदे और बैठे हैं।
नेट नहीं है भाई जी। इतना डैमेज कैसे ले लिया तूने उस?
अब हमारे भाई पूछते कि यार इतना डैमेज मैंने कैसे ले लिया। मैं बताता हूं, जोश में बेहोशी खो बैठ के। मेरे को लगा यार ये क्या मारेगा, ये तो टोमी चला रहा है, और वो पेलने वाला था लगभग।
ना गाड़ी को डैमेज है।
एम फोर है शायद इस बॉट पे।
और यहाँ पे बॉट लोग भी मेरी पूरी मदद कर रहे हैं ज़्यादा किल लेने में। चार बंदे निपटाए, उसके बाद तमीज से बॉट आता है, बगल से आता है, बोलता है भाई हमको पेल दो। और यार देखो बॉट पे अत्याचार अपनी जगह है, लेकिन यार किल भी निकालनी है तो पेलना पड़ता है, और वैसे भी मैं पेल देता। खैर जो भी हो, इसी के साथ रोजॉक के अंदर बंदे नहीं होते, लेकिन रोजॉक की तरफ बंदे भग के आ रहे होते हैं। अब ये लोग न जाने कहाँ उतरे थे और ऐसे पैदल क्यों आ रहे थे ओपन में भग के, मेरे को नहीं पता। मेरे ख्याल से यार मेरी किस्मत बढ़िया थी, इसलिए ये लोग ओपन में मिल गए। और यार मेरे वो सस्ते सकारिल के स्प्रे के लिए, चार एक्स के स्प्रे के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोक के नीला टैप कर दो। और आगे देखो एक्सियोन ही एक्सियोन है, यहाँ पे भी चार बंदे मिलते हैं।
चले।
और मेरे को पहले लगा यार बस दो ही बंदे होंगे, यहाँ पे तो पूरी टोली बैठी पड़ी है। और यहाँ पे इन लोगों ने पूरा दिमाग लगा रखा था, एक बंदा ड्रॉप लूटेगा, दूसरा बंदा गाड़ी घुमाएगा, तीसरा बंदा क्या करेगा वो कहीं ओपन में टाइम पास करेगा, और चौथा बंदा घर की तरफ रहेगा। मैंने बोला यार कद्दू लेने गया तुम्हारा प्लान, मैंने गाड़ी ठोकी बीच में, मेरे टीममेट ने गाड़ी ठोकी बीच में, और उतरते ही जो भी दिखा उस पर अंधी फायरिंग, और देखते ही देखते चारों ठिल जाते हैं। और यार सबसे बढ़िया बात पता है क्या है, तुम्हारे भाई को गरोजा मिल चुकी है। अब यार जोश पूरा है, बंदों को बस घुसना है और घुस के पेटी बनानी है। अब यहाँ पे मैं दोबारा से दूसरी बार रोजॉक की पहाड़ी पहुंचता हूँ और आगे मेरे को एक गाड़ी दिखाई देती है, और वो भी पूरी तैयारी में है भगने की। और यहाँ पे गाड़ी भग रही है, उसका पीछा कैसे ना किया जाए। और मैं सही बता रहा हूँ यार, ये गेम हम खेल रहे थे 40 किल करने के लिए, लेकिन सीन क्या था, अगर कोई एक बंदा भी आपस में लड़के ठिल गया तो 40 किल नहीं हो पाएगी, एक बंदा भी। और सीन क्या होता है यार, एक नहीं चार चार ठिल जाते हैं। खैर वो गाड़ी वाले बंदे का पीछा करते करते हम यहाँ तक पहुंचते हैं, और वो एक नहीं चार होते हैं बंदे।
स्क्वाड है। ठीक है।
और इधर एक स्प्रे में मैं दो बंदे नॉक करता हूं।
लेकिन गेम खेलते टाइम मेरे को पता नहीं चलता कि नॉक कितने की है। और मेरे को लगता है एक ही बंदा नॉक किया था और उसकी पकड़ के पेटी बना दी। और यार सही में पता होता ना कि यहाँ पे दो बंदे नॉक किए थे आते ही तो मैं अंधा रस कर देता। और क्या पता अंधा रस करने की वजह से चालीस किल के पास आता मैं। खैर अब वो सारे रिवाइव हो चुके हैं और मेरे हिसाब से पूरी स्क्वाड बैठी है यहाँ पे, यानी कि तीन बंदे और होने चाहिए। बस इंतजार कर रहा हूँ कि कोई एक बंदा नॉक हो जाए गलती से, पीक दे दे गलती से। और यहाँ पे हमारा डेढ़ आईक्यू गेम प्ले काम आ जाता है। इनको लगता है यार गाड़ी लेके हम भगने वाले हैं, लेकिन गाड़ी पे सिर्फ मेरा टीममेट बैठा होता है। मैं तो यहीं डीटो की तरह टीपीपी लेके बैठा था।
इजी।
और मैं सही बता रहा हूँ, ये गेम प्ले मैं सिर्फ और सिर्फ तीस से ज्यादा किल के लिए खेल रहा था। मैंने बोला यार चाहे जोन आ जाए चाहे कुछ भी आ जाए, इनको छोड़ के हम जाएंगे नहीं, तो हमें जोन के बाहर रस करना पड़ता है। लेकिन सही है यार, किल भी मिल गई, लूट भी मिल गई और अभी तक सत्ताईस किल भी हो चुकी है, यानी कि कुछ ही बंदे मारने बाकी हैं। तीस किल गेम प्ले पक्का पक्का बनेगा। और हाँ, एक और बार, एक मैच में तीसरी या फिर चौथी बार मैं रोजॉक की पहाड़ी पहुंचता हूं। अब क्या ही बोले यार, ये सीन ही ऐसा है, ये जगह ही ऐसी है, इस जगह की कुछ ना कुछ खास बात है। बार बार यहाँ आता हूँ और लगभग हर बार इधर आने के बाद बंदे मिलते हैं और किल मिलती है। खैर यहाँ से एक गाड़ी आते हुए दिखाई देती है और अब रोड से भागेगी वो। और यहाँ पे गाड़ी ऊपर वाले घरों पे जा चुकी है, जहाँ पे मैं लगभग सौ में से डेढ़ सौ बार वो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले इस्तेमाल करता हूँ। तो मैंने बोला यार करो या फिर ना करो वाला सीन है, या तो रस करना ही पड़ेगा तब ढंग का होगा सीन, या तो यहीं बैठे रहो और तीस ही किलो पाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो मैं गाड़ी उठाता हूँ और पहले बगल वाले घर पे ठोकता हूँ, क्योंकि अगर वो चार बंदे हुए ना तो यार पकड़ के गाड़ी की पेटी बना देंगे। तो यहीं पे मैं खड़ा हूँ और अभी तक मेरे पे छः एक्स नहीं है, चार एक्स से ही काम चला रहा हूँ। और यार चार एक्स काम कर देता है इस मैच में इस बार के लिए।
पता नहीं है। नहीं है यार कंफर्म बता दो चल चलते हैं।
और इस मैच में यार किस्मत पूरा पूरा सौ प्रतिशत साथ दे रही थी। देखो चार एक्स मेरे से चलता नहीं है, लेकिन यहाँ पे बराबर चल रहा था।
और अब यहाँ पे घुस के मैं क्या करने वाला हूँ वो आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत होती है, यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ ये बाकी बंदों को भी पता है, इसलिए जो मैं करना चाहता हूँ ना वो ये लोग करने नहीं देते। यहीं पे खड़ा है बंदा बिल्कुल,
हाँ हाँ।
और जो इकलौता बंदा यहाँ पे पहरा दे रहा था वो ठिल चुका है।
एक और गाड़ी। नाइस।
और ये चीज मैं अपनी जिंदगी में सौ से ज्यादा बार कर चुका हूँ, लेकिन मैं आज तक नहीं समझा कि ये कैसे काम करती है हर बार। मतलब ज्यादातर यही होता है यार, लोग ज्यादातर सीढ़ी ही देखते हैं। अब इनमें से एक बंदे को पता था कि यार मैं वहां से आऊंगा, इसलिए वो छत के छज्जे पे खड़ा हो गया, भाई दीवार पे खड़े हो गए। लेकिन बस एक गड़बड़ हो जाती है, भाई का पांव फिसलता है और बंदा सीधा नीचे पहुंचता है। उसके चक्कर में पेटी बनती है उसकी और उसके पूरे टीम की। अब यहाँ पे यार देखो, जैसा कि मैंने बोला था, किल की रेस एक ऐसी दौड़ है जो कभी खत्म नहीं होती, ये लालच कभी खत्म नहीं होती। तो और बंदे पेलने के लिए मैं और आगे बढ़ता हूं और एक बंदा यहीं ओपन से भगते हुए दिखाई देता है मेरे को।
ओके। तो कहाँ से खेल रहा है? कैसे खेल लिया?
और यहाँ पे मैं पहले पूरी चौड़ में था कि यार चार एक्स बहुत ही बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत इधर पे हो जाती है। वो जो बंदा नीचे भग रहा था वो तो नहीं ठिला, लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जो भी हुआ बढ़िया के लिए हुआ, क्योंकि अगर शायद मैं उसे नॉक करता तो मैं उसकी पेटी बनाने वहीं पे रहता, और जब तक मैं उसकी पेटी बनाने के लिए रुकता ना वहां पे, ये सामने जो बैरल लेके लेटा था ये मेरे को पेल देता। तो यार इस मैच में जो भी हुआ बढ़िया के लिए हुआ, एक खराब स्प्रे भी काम आ जाता है यहाँ पे। और हाँ यार, यही मेरा बहाना था मेरे सस्ते स्प्रे के लिए।
एक्टिंग करूँ मैं जाने की? नेट से बच के रही है भाई तू।
और हमारे भाई यहाँ पे दोबारा से डेढ़ I Q game play करने वाले थे, लेकिन यार उसकी जरूरत नहीं पड़ी। ये बंदा भगते हुए आता है घर के अंदर घुसने के लिए। अब ऐसी हरकत इसने क्यों की होगी? मेरे ख्याल से पीछे कोई ना कोई खड़ा है, कोई दूसरी टीम है। और जब तक मैं यहाँ पे पहुंचता हूँ सब गायब हो जाते हैं।
नॉक दिक्कत हो जाएगी।
अब दिक्कत ये हो जाती है यार, सामने घर के बंदे और वहीं घर के बगल में कुछ लोग सांप बने होते हैं, वो लोग आपस में लड़ने भिड़ने लगेंगे। तो मैं अपनी गाड़ी की तरफ जाता हूँ क्योंकि यार जोन में भी जाना है और भगते हुए अगर गया जोन में तो पेटी बनते टाइम नहीं लगेगा।
आगे ही है। मार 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 मार।
अब ये किल मैं चोरी नहीं कर पाता, लेकिन मेरे को दुख नहीं होता क्योंकि देखो ग्रोजा से किल चोरी नहीं हुई तो कभी नहीं हो पाती वो किल चोरी।
नहीं है। हाँ हाँ।
और यहाँ पहाड़ के ऊपर जो सांप बने ना, उनसे बदला लेने का टाइम आ चुका है। और ये बंदा जाते जाते हमारे लिए नेट छोड़ के जाता है। सोचो मैं इसे पेलता और इसका नेट हम दोनों को पेल देता, यार अलग ही दुख होता। और अब एक ही टीम के सारे बंदे हैं और वो सारे के सारे ऊपर पे सांप बन के लेटे हैं, पकड़ना पड़ेगा इन्हें।
पेटी है क्या वो?
अब मेरे टीममेट को ऊपर कुछ दिखाई देता है तो हमारे भाई बोलते हैं यार वो पेटी है क्या? मैं बोलता हूँ देखो यार 4 सेकंड बाद देखना पेटी ही दिखाई देगी। तो 2-3 बंदे वहां पे मैं ठिला चुका हूं, पूरी की पूरी टीम उसी पहाड़ के ऊपर लेटी पड़ी है और अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है और ये बंदा दिमाग से खेल रहा है। दिमाग से क्या मतलब यार, दिमाग से लेटा पड़ा है, आगे की तरफ नहीं लेटे हैं भाई, पूरा पीछे की तरफ लेटे हैं। अब देखो मैं नहीं चाहता कि ये बंदा हमको बिल्कुल ठिला दे, और वैसे भी जल्दी रस करूं चाहे लेट रस करूं, एक ही किल मिलने वाली है। तो यहीं पे हम आराम करते हैं, जोन के छोटे होने का इंतजार करते हैं और जोन देखते देखते काफी छोटा हो जाता है और जोन उसी की तरफ बनता है। तो यार जाने का टाइम आ चुका है, बस इंतजार कर रहा हूं कि एक आध गोली चला दे वो, क्योंकि यार सांप भी फ्लैंक खतरनाक मारते हैं, क्या पता कहीं और लेटा पड़ा वो, इसलिए यार रिस्क मैं बिल्कुल लेना नहीं चाहता, गोली चलेगी तभी जाएंगे आगे।
नहीं दिखा नहीं दिखा नहीं दिखा।
ओपी ये
और मैं सही में बता रहा हूँ यार, जब ये चिकन चुकन लिखाया और जब 36 किल देखे यार, दिल पे ना अलग लेवल की खुशी हुई थी। इतने किल मैं पिछले सीजन भी नहीं कर पाया था, इस बार हो ही गया आखिरकार। और पता है सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है इस रेस में, बंदे आपस में ठिल जाते हैं। यहाँ पे मैं 40 किल कर सकता था, लेकिन चार बंदे आपस में ही ठिल जाते हैं। एक बंदा तो मेरी आंखों के सामने ठिलता है, लेकिन यार उसकी किल चोरी नहीं कर पाता। अब देखो ग्रोजा से किल चोरी नहीं हुई तो कैसे किल चोरी हो पाती, नामुमकिन टाइप चीजें हो जाती हैं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये 36 किल गेम प्ले के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना। इसमें ये किल करने के लिए ना न जाने कितने सारे मैच में खेल चुका हूँ, मैं गिनती भी नहीं है अभी इन मैचों की, इतने सारे खेल चुका हूँ और आखिरकार आखिरकार जाके 35 किल प्लस गेम प्ले मिला, मजा ही आ गया यार। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उस ऐप की लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। जो भी करते हो यार देखो दिमाग लगा के करो, ऐसा नहीं कि ये लो अंधा पैसा, ऐसा मत करो, दिमाग लगा के करो, अपनी बेस्ट टीम पे लगाओ अगर लगाते हो तो। तो आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले और ऐसे गेम प्ले जिसमें मैं पूरे मैच भर किल के पीछे भगता हूँ, इंटेंस से भरा, एक्शन से भरा, सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।